हिमाचल प्रदेश में shimla के संजौली में कथित अवैध मस्जिद मामला सुलझने के बजाय उलझता ही जा रहा है। hindu संगठनों और लोकल रेजिडेंट के बुधवार के प्रदर्शन के बाद shimla के व्यापार मंडल ने गुरुवार को बाजार बंद का आह्वान किया है। कारोबारी सुबह 10 बजे से दोपहर 1 बजे तक दुकानें बंद रखेंगे और पुलिस के खिलाफ प्रदर्शन करेंगे। प्रदर्शनकारियों ने चेतावनी दी है कि कोर्ट का फैसला आने तक मस्जिद को सील किया जाए, ऐसा नहीं किया गया तो आंदोलन को उग्र किया जाएगा। shimla के संजौली में बुधवार को प्रदर्शनकारियों और पुलिस में जोरदार झड़प हो गई थी। पुलिस को प्रदर्शनकारियों को आगे बढ़ने से रोकने के लिए लाठीचार्ज और वाटर कैनन का इस्तेमाल करना पड़ा था। पुलिस के इस बल प्रयोग से भीड़ तो तितर बितर हो गई, लेकिन shimla के व्यापारी भड़क उठे हैं। संजौली में मस्जिद विवाद में तीसरी बार प्रदर्शन हो चुका है। संजौली में मस्जिद गिराने को लेकर चल रहे आंदोलन को लीड करने वाले केसी चौहान के मुताबिक ये आंदोलन पूरे प्रदेश में चलेगा। उन्होंने कहा, हम मानते हैं कि यह मामला कोर्ट में विचाराधीन है, लेकिन हमारी मांग यह है कि जब तक कोर्ट का फैसला नहीं आ जाता तब तक मस्जिद को सील किया जाए और सारी गतिविधियां बंद की जाएं। प्रशासन ने इसे नज़रअंदाज किया, इसलिए जनता का गुस्सा फूटा है। उन्होंने कहा, 1 सितंबर को जब स्थानीय लोगों ने प्रदर्शन किया तो डीसी shimla ने भरोसा दिलाया कि जल्द फैसला ले लेंगे, फिर भी इस मामले को लटकाया जा रहा है। shimla व्यापार मंडल के अध्यक्ष संजीव ठाकुर ने कहा, संजौली बाजार में hindu संगठनों के ऊपर लाठीचार्ज के विरोध में shimla बंद की कॉल दी गई है। यह hindu समाज के लिए शर्म की बात है। उन्होंने कहा, सुबह 10 बजे से दोपहर 1 बजे तक shimla बाजार बंद रहेगा। उन्होंने दावा किया कि सारे व्यापारी पुलिस की कार्रवाई के खिलाफ प्रदर्शन करेंगे। मस्जिद के कथित अवैध निर्माण के मामले पर हिमाचल सरकार के मंत्री विक्रमादित्य सिंह ने कहा, यह मामला लंबे समय से लंबित है। जहां तक इसमें अवैध भवन के निर्माण की बात है, उस पर सरकार ने संज्ञान लिया है। उन्होंने कहा, अगर यह अवैध पाया जाता है तो निश्चित तौर पर इसे ध्वस्त किया जाएगा। मस्जिद के इमाम शहजाद ने कहा कि यह मस्जिद 1947 से पहले की है। पहले मस्जिद कच्ची थी और 2 मंजिल की थी। लोग मस्जिद के बाहर नमाज पढ़ते थे, जिससे नमाज पढ़ने में दिक्कत आती थी। इसे देखते हुए लोगों ने चंदा इकट्ठा किया और मस्जिद निर्माण शुरू किया। ज़मीन वक्फ बोर्ड की थी। मस्जिद की 2 मंजिल को लेकर मामला कोर्ट में चल रहा है। वक्फ बोर्ड इसकी लड़ाई लड़ रहा है। कानून का जो निर्णय होगा वो सभी को मंजूर होगा।
Sanjauli masjid 1947 से पहले बनी थी। 2010 में इसकी पक्की इमारत बननी शुरू हुई तो नगर निगम में शिकायत की गई थी। अब मस्जिद 5 मंजिला है। नगर निगम 35 बार अवैध निर्माण तोड़ने को नोटिस दे चुका है। ताज़ा विवाद 31 अगस्त से शुरू हुआ जब दो गुटों के बीच मारपीट हुई और 6 muslim लड़कों ने यशपाल नाम के स्थानीय कारोबारी की पिटाई कर दी। इसके बाद hindu संगठनों ने मस्जिद का अवैध निर्माण गिराने की मांग की। hindu संगठन भड़क उठे और मस्जिद तोड़ने की मांग को लेकर बीते बुधवार को तीसरी बार प्रदर्शन किया गया। इस मामले में बीते 7 सितंबर को नगर निगम कमिश्नर कोर्ट में 45वीं बार सुनवाई हुई। यहां वक्फ बोर्ड ने कोर्ट को मालिकाना हक के दस्तावेज जमा कराए। कोर्ट में इस मामले में 5 अक्टूबर को सुनवाई होनी है और संबंधित कनिष्ठ यानी जेई को फ्रेश स्टेटस रिपोर्ट दाखिल करने को कहा गया है। sanjauli masjid को लेकर मंत्री अनिरुद्ध सिंह ने विधानसभा सत्र में कहा था, संजौली में मस्जिद के कारण लोगों में आक्रोश है। एक समुदाय विशेष के नए नए लोग रोज यहां आ रहे हैं। क्या ये रोहिंग्या मुसलमान हैं? वे कुछ ऐसे लोगों को जानते हैं जो बांग्लादेशी हैं। उन्होंने कहा, स्थानीय व्यक्ति अवैध निर्माण करें तो उसे तोड़ दिया जाता है और संजौली में बिना परमिशन बहुमंजिला मस्जिद बना दी गई, लेकिन इसे तोड़ा नहीं गया। जब इसका निर्माण किया गया तो प्रशासन कहाँ सोया था? 6057 वर्ग फीट अवैध निर्माण किया गया, इनका बिजली पानी क्यों नहीं काटी गई? उन्होंने कहा, लोअर बाजार में औरतों का चलना मुश्किल हो गया है, चोरियां, लव जिहाद, क्राइम हो रहा है, इसकी जांच होनी चाहिए। Montu Raja, Dastak live news.